So welcome to our channel B N K Justine English and education. तो अपन है जो ग्रामर का पोर्शन अपना चल रहा था, उस ग्रामर के पोर्शन में अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है, तो नेक्स्ट टॉपिक मैं आपको बताने वाला हूँ personal pronoun जो होते हैं। <clears throat> अब देखिए, सबसे पहले बात आती है pronoun क्या होते हैं। तो देखिए यहाँ पर केवल आपको ध्यान से सुनना है और जहाँ पर मैं मार्क करता हूँ वहाँ पर आपका ध्यान होना चाहिए। और ये क्लास है जो आ, सभी कंपटीशन जो लेवल के एग्ज़ाम है उनके लिए है दोस्तों। तो चलिए बिना देरी में अपन शुरू करते हैं स्टार्ट। और एक बात जो मैं आपसे कह, कहना चाहता हूं कि यदि आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए, वी में से हम कह सकते हैं हरी इज़ एब्सेंट, ठीक है, ध्यान से सुनना <clears throat> कि Hari is absent because Hari is ill, ठीक है। यहाँ पर जो हरी है वो दो बार आया है, ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर। अब देखिए, बट इट इज़ बेटर, लेकिन इससे बढ़िया अगर कोई सेंटेंस अगर अपन ग्रामेटिकल तरीके से अगर दर्शाए to avoid the repetition of noun, क्योंकि यहाँ पर अपन अवॉइड करेंगे कि नाउन का जो रिपीटेशन होता है, नाउन जो बार बार आती है उसको अपने को एक सेंटेंस के बाद जो है बार बार नाउन का प्रयोग करना हमारा ग्रामेटिकल रूप से <clears throat> गलत होता है एक प्रकार से। तो उस प्रकार से अपन है जो इसी कारण से अपन pronoun अपन पढ़ते हैं। तो pronoun वो होते हैं कि जो संज्ञा के स्थान पर जो प्रयुक्त किए जाते हैं उसी को अपन pronoun कहते हैं। और जैसे कि अपन एग्जाम्पल की दृष्टि से अपन कह सकते हैं कि Hari is absent because he is ill, ठीक है, कि हरी है जो एब्सेंट है बिकॉज क्योंकि ही, अब ये ही जो है ये हरी के लिए आया, अब हरी को यहाँ पर अपन ने अवॉइड किया है, ठीक है, उसकी जगह पर अपन ने यहाँ पर एक Personal, personal pronoun यहाँ पर रख दिया है। तो सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं personal pronoun के बारे में कि personal pronoun क्या-क्या होते हैं। इससे पहले की जो क्लास थी आर्टिकल्स ऑफ रिपीटेशंस के चार लेक्चर पहले से अपलोड हैं, जाके वो वीडियो आप देखना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो है। और जो कुछ प्रीवियस ईयर्स के जो कुछ मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनमें से मैंने हाईलाइट करके भी उनमें क्वेश्चंस या फिर examples मैंने वहाँ पर दर्शाए हैं दोस्तों। तो चलिए आगे देखते हैं। आगे a word that is thus used instead of a noun, की एक शब्द जो नाउन के बजाय जो प्रयुक्त होता है, ठीक है, एक शब्द जो नाउन के बजाय प्रयुक्त होता है उसे अपन pronoun कहते हैं। Pronoun मीन्स होता है फॉर अ नाउन। Pronoun का मीन्स होता है कि फॉर अ नाउन, मतलब नाउन के लिए जो वर्ड आता है, ठीक है, उसे अपन क्या कहते हैं, pronoun कहते हैं, ठीक है, वेरी गुड। आगे देखते हैं, डेफिनेशन इसकी यहाँ पर बता रखी है। डेफिनेशन की बात की जाए तो a pronoun is a word used instead of a noun. देखिए यहाँ पर कि a pronoun is a word used instead of a noun, कि pronoun वो शब्द होते हैं जो कि नाउन के नाउन के नाउन की जगह पर यूज़ किए जाते हैं, नाउन की जगह पर उनका प्रयोग किया जाता है, उसे अपन pronoun कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं कुछ आपको सेंटेंस बता रहा हूँ, उन सेंटेंस को आप हैं जो बड़े आराम से और ध्यान से समझना। Read the following sentence, I am young, ठीक है, I am young और वी आर यंग, ठीक है, you are young, You are my subscriber and my viewer, ठीक है, अपन ऐसे भी कह सकते हैं। दे आर यंग, ठीक है, ही she it is young, चाहे कोई भी हो, ही हो, सी हो, इट हो, इज़ यंग अपन कह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अपन क्या समझने वाले हैं, अपन समझने वाले हैं कि आई हो गया, वी हो गया, यू हो गया, ही हो गया, सी हो गया, इट हो गया। अब जो देखिए आई का मतलब होता है मैं, वी का मतलब होता है हम, यू का मतलब होता है आप या तुम, ही का मतलब होता है वह जो कि मेल के लिए यूज़ किया जाता है, और शी का मतलब होता है वह जो कि एक प्रकार से फीमेल के लिए यूज़ में लिया जाता है। और इट जो है ये है जो कुछ जैसे मान लो नॉन लिविंग थिंग्स हैं या फिर जैसे एनिमल्स हैं, उनके लिए इट का यूज़ किया जाता है। तो जो आई, वी, यू और ही, सी, इट ये जो है इन्हें अपन क्या कहते हैं, personal pronoun कहते हैं। Personal pronoun मतलब ये स्वयं के लिए प्रयुक्त होते हैं। तो इस प्रकार अपन इसको Personal, Personal मतलब होता है एक प्रकार से व्यक्तिगत pronoun ये होते हैं। Because they stand for three persons, क्योंकि ये जो होते हैं ये तीन पर्सन्स के ऊपर हैं जो खड़े रहते हैं, एक प्रकार से उसके समक्ष में रहते हैं। जैसे आई, मैं हो गया फर्स्ट पर्सन, वी हम हो गए, ठीक है, सेकंड पर्सन, यू एक प्रकार से यू आप हो गया सेकंड पर्सन, ही वह थर्ड पर्सन में चला गया, सी वह भी थर्ड में चला गया, इट भी थर्ड पे चला गया, ठीक है। तो द पर्सन स्पीकिंग जो व्यक्ति बोलता है, ठीक है, और उसके बाद द पर्सन स्पोकन टू जो व्यक्ति जिसके बारे में बोलता है, द पर्सन स्पोकन ऑफ और जिसने है कि जिसके बारे में बोला गया है। तो इस प्रकार से हैं जो तीन पर्सन यहाँ पर होते हैं और तीनों पर्सन्स के ऊपर, ठीक है, तीनों पर्सन्स के ऊपर जो नाउन, नाउन जो आता है और उस नाउन के बदले में जब अपन नाउन का रिपीटेशन रूल के अकॉर्डिंग नहीं करके जब अपन उनमें pronoun का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर अपन उसे कहते हैं कि ये एक प्रकार से अपने जो है आ, ये अपने personal pronoun है, ठीक है। सॉरी कोई टेक्निकल मिस्टेक मिस्टेक थी। तो देखिए आगे, the pronoun I and we. अब देखिए जो आई और वी जो pronoun है जो विच डिनोट द पर्सन और पर्सन स्पीक स्पीक अर्थात are said to be personal pronoun of the first person, कि ये जो आई और वी है, ठीक है, आई और वी ये एक प्रकार से फर्स्ट पर्सन pronoun है, ठीक है, ये फर्स्ट पर्सन है कि जैसे मैं जैसे मैं खाना खाता हूँ तो मैं केवल मेरी बात कर रहा हूँ, हम खाना खाते हैं तो केवल बस हम हमारी बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ये फर्स्ट पर्सन होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक ही व्यक्ति के बारे में बात की जा रही है। अब देखिए सेकंड नंबर पर क्या है बात, द पर्सन यू, जैसे कोई व्यक्ति हो गया, जैसे कि आप जो आप मेरा वीडियो देख रहा है, ठीक है, कि जैसे कि आप विच डिनोट द पर्सन और स्पोकन टू, जिसके बारे में बोला जाता है, is said to be a personal pronoun of the second person. ये भी personal pronoun तो होता है लेकिन ये सेकंड पर्सन पर चला जाता है कि जैसे you is used both in the singular and plural. अब यहाँ पर देखिए कि यू जो होता है, यू ये है जो सिंगुलर के लिए हाईलाइट कर रहा हूँ येलो, यू होता है जो कि बोथ इन द सिंगुलर के लिए भी होता है ये और प्लूरल के लिए भी ये होता है, लेकिन इसको अपन है जो सेकंड पर्सन हमेशा मानते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं बिना देरी के।
अब अपन बात करने वाले हैं दोस्तों कि थर्ड पर्सन में जो चीज़ें आती हैं, थर्ड पर्सन में मैं इतना बड़ा रोल तुम्हें नहीं बताकर, इतना बड़ा रोल नहीं बताकर मैं आपको सीधी सी बताऊंगा कि जैसे कि ही सी इट, जब भी कोई इनसे pronoun अपना स्टार्ट होता है तो वो उनको अपना थर्ड पर्सन माना जाता है, ठीक है। The personal pronoun of the third person are strictly speaking demonstrative pronoun, ठीक है। जब भी अपन थर्ड पर्सन के बारे में बात करेंगे तो एक प्रकार से Demonstrative pronoun का वहाँ पर कहीं ना कहीं रिलेशन होगा। और Demonstrative pronoun का सीधा सा मतलब होता है कि कोई संकेतात्मक सर्वनाम जो होता है, जो किसी को इंडिकेट करता हो उसे अपन, जैसे कि अपन कह सकते हैं कि ही इज़ माई ब्रदर, कि वह है जो मेरा भाई है, ठीक है। ही इज़ माई सब्सक्राइबर, वो मेरा है जो सब्सक्राइबर है, ठीक है। तो जैसे कि मैं किसी और को बता रहा हूँ कि वह मेरा सब्सक्राइबर है, तो ये तीसरे पर्सन पर, थर्ड पर्सन पर बात जाती है। तो इस प्रकार से अपन कह सकते हैं कि ही, शी और दे हो गया, इट हो गया, ये है जो ये हमेशा personal pronoun में थर्ड पर्सन का काम करते हैं दोस्तों। तो चलिए आगे देखते हैं, आशा करता हूँ अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। <clears throat> अब अपन करेंगे बात forms of the personal pronoun की, इनकी जो फॉर्म होती है personal pronoun की, उनके बारे में अपन बात करेंगे। देखिए the following are the different form of personal pronoun. अब देखिए यहाँ पर personal pronoun भी कितने प्रकार के होते हैं, देखना देखना भी आ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट पर्सन जो होता है, ठीक है, first person, second person, third person, ये क्या होते हैं ये अपन सीख चुके हैं। अब देखिए सिंगुलर भी होता है और प्लूरल भी होता है, ठीक है। सिंगुलर का मतलब होता है एक वचन और प्लूरल का मतलब होता है बहुवचन। जब अपन नॉमिनेटिव, जब अपन ने नाउन केस पढ़े थे, नाउन केस, तब मैंने आपको बताया था कि नॉमिनेटिव केस क्या होता है, एक्यूजेटिव क्या होता है और पॉजिटिव possessive क्या केस होता है, ठीक है। ये सारा सब कुछ मैं आपको बता चुका था। तो आज अपन है जो बात करने वाले हैं कि सिंगुलर और प्लूरल में जो फर्स्ट पर्सन होता है वो किस आधार पर होता है। देखिए जब भी अपन नॉमिनेटिव केस में, ठीक है, मतलब होता है नॉमिनेटिव केस का मतलब सब्जेक्टिव केस, और अगर आपको नॉमिनेटिव, पॉजिटिव, एक्यूजेटिव में आपको दिक्कत है तो नाउन केस का लेक्चर नंबर सेवन यहाँ पर डला हुआ है, अपलोडेड है, उसको जाकर देखिएगा ताकि जो pronoun है वो अच्छे से समझ में आए। और जो बाकी जो पूरी की पूरी जीरो से जो आ, जो जीरो लेवल से मैंने अभी तक, अभी हमारी जो सीरीज़ है कंप्लीट नहीं हुई है, अभी आ, बाकी कुछ टॉपिक्स बाकी हैं, लेकिन जब अपन ने फर्स्ट जो टॉपिक स्टार्ट किया था वो बिल्कुल जीरो लेवल की ग्रामर से स्टार्ट किया था, और आज है अपन ये pronoun पढ़ रहे हैं, फॉर्म्स ऑफ personal pronoun. तो इससे पहले वाली जो चीज़ें हैं, ठीक है, उसी के बेस पर, आधार पर मैं ये चीज़ें आपको पढ़ा रहा हूँ। और है जो आ, कौन सी चीज़ कब पढ़नी चाहिए इंग्लिश में, ग्रामर में, या फिर कौन सी चीज़ सीक्वेंस में होनी चाहिए तब जाके आगे का टॉपिक समझ में आएगा, उससे संबंधित अपन बात कर रहे हैं दोस्तों। तो देखिए जो नॉमिनेटिव केस होता है वो आई और वी होता है, ठीक है। प्लूरल में तो होता है वी और सिंगुलर में होता है आई। Possessive केस में अपन बात करें माई होता है या फिर माइन होता है, ठीक है, सिंगुलर में, ठीक है। लेकिन अगर प्लूरल में बात की जाए तो आवर और आवर्स भी यहाँ पर होता है। और एक्यूजेटिव की बात करें, मतलब एक प्रकार से ऑब्जेक्टिव केस में, तो फिर सिंगुलर में तो होता है मी और प्लूरल में होता है अस, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी।
सेकंड पर्सन में देखते हैं अपन मैस्कुलाइन और फेमिनाइन, ठीक है। मैस्कुलाइन और ये अपन ने नाउन नाउन जेंडर में मैंने पढ़ा चुका हूँ, लेक्चर नंबर शायद थर्ड होगा यानी सेकंड है, आप देखिएगा वीडियो बहुत अच्छे हैं, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है। तो देखिए नॉमिनेटिव में तो जब यू का तो यू ही रहता है, ठीक है, नॉमिनेटिव में, और possessive केस में इसका योर हो जाता है या फिर योर्स हो जाता है, और एक्यूजेटिव केस में इसका यू ही रहता है दोस्तों। बात करते हैं थर्ड पर्सन में, थर्ड पर्सन में सिंगुलर होता है और प्लूरल यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए मैस्कुलाइन और फेमिनाइन, मैस्कुलाइन जेंडर होता है, फेमिनाइन जेंडर होता है, ये आपको सबको पता है, और न्यूटर होता है और ऑल जेंडर होता है। तो देखिए नॉमिनेटिव में तो ही हो गया, ठीक है, फेमिनाइन में हो गया सी, न्यूटर में हो गया इट हमारा, ठीक है, ऑल जेंडर में हो गया दे, ठीक है, possessive में हो गया ही का his, सी का हर, ए, और इसका सी का हर्स, और इट का इट्स, और दे का देयर या फिर देयर्स, ठीक है। एक्यूजेटिव की जब अपन बात करते हैं ऑब्जेक्टिव केस में, ठीक है, मतलब एक प्रकार से एक्यूजेटिव, ठीक है, तो फेमिनाइन में ही का हो जाएगा हिम, और जो है सॉरी मैस्कुलाइन में ही का हो जाएगा हिम, और फेमिनाइन में हो जाएगा सी का हर, और न्यूटर का इट का इट रहेगा, और उसके बाद है जो ऑल जेंडर्स में अपन कर देंगे दे का एक्यूजेटिव केस में देम। तो इस प्रकार अपन ने फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन को अपन ने जो मैस्कुलाइन जेंडर है, नॉमिनेट मैस्कुलाइन के बारे में पढ़ा, फेमिनाइन के बारे में पढ़ा, नॉमिनेटिव में किस प्रकार प्रयोग में किए जाते हैं, possessive केस में किस प्रकार प्रयोग में किए जाते हैं, एक्यूजेटिव में किस प्रकार प्रयोग में किए जाते हैं, ये सारा सब कुछ अपन सीख चुके हैं दोस्तों। तो अब देखिए यहाँ पर आपको एक नोट दे रखा होगा दोस्तों, अगर आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा एक नोट है जो कि नोट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नोट हमें क्या बताना चाहता है कि इट विल बी सीन, यह देखा जाता है द possessive केस, जो possessive केस जो होता है, possessive केस मैंने वहाँ पर नाउन केस में बहुत अच्छे से बता रखा है दोस्तों, वहाँ से possessive केस के बारे में सारे डिटेल्स आप लेना। Cases of most of the personal pronoun have two forms, जब भी कोई possessive केस की बात की जाती है personal pronoun में तो वहां पर दो फॉर्म्स होती है दोस्तों। देखिए आगे, of these the forms my, our, your, her, their are called possessive adjective, ठीक है। Possessive एडजेक्टिव ये है, माई हो गया, आवर हो गया, यूअर हो गया, हर हो गया, देयर हो गया। जैसे आ, जैसे my YouTube channel B N K Jashan gaming, ठीक है, तो यहाँ पर मेरा possessive है, कहीं ना कहीं अपनत्व है, कहीं ना कहीं अधिकार है, ठीक है, आवर सब्सक्राइबर्स, ठीक है, उसके बाद योर पेन, योर मोबाइल, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं जो possessive केस में काम का possessive केस से संबंध रखती हैं। जैसे कि अब देखिए यहाँ पर because they are used with nouns, क्योंकि ये जो होते हैं ये हमेशा नाउन के साथ में यूज आते हैं, and do work of adjective, और ये हमेशा एडजेक्टिव के काम करते हैं दोस्तों। एडजेक्टिव का लेक्चर पढ़ा चुके हैं, जाकर देखना, अच्छा है वीडियो, बिल्कुल नॉलेजेबल है दोस्तों, स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो देखिए दिस इज़ माई बुक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दिस तो हुआ, तो दिस तो हमारा एक प्रकार से pronoun तो हुआ, ठीक है, सीधी सी बात है कि दिस हमारा दिस हमारा pronoun है, लेकिन यहाँ पर इज हाँ, हमारी वर्ब हो गई। अब माई जो आ रहा है यहाँ पर, माई यहाँ पर एडजेक्टिव का काम कर रहा है दोस्तों, और जो माई जो यहाँ पर है वो possessive एडजेक्टिव का काम कर रहा है। और यहाँ पर अपन बात कर रहे हैं आ, एक प्रकार से personal pronoun की, तो दिस जो है ये एक प्रकार से डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, संकेत कर रहा है, दोज आर योर बुक्स, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये योर बुक्स, अब जो योर आया यहाँ पर ये हालांकि ये यहाँ पर है जो pronoun है, लेकिन ये यहाँ पर वर्क ऑफ एडजेक्टिव कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है दोस्तों। दैट इज हर बुक, ठीक है, कि ये जो बुक है वो उसकी है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये यहाँ पर एडजेक्टिव का काम कर रहा है। अब देखिए possessive adjective are something called pronominal pronomi pronominal adjective as they are formed from pronouns. जो possessive एडजेक्टिव होते हैं ये समथिंग्स आर समथिंग्स कॉल्ड, कभी कभार ये कहे भी जाते हैं प्रोनोमिनल, जिसे अपन कह सकते हैं एडजेक्टिव ये कहे जाते हैं, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि प्रोनो प्रोनोमिनल जो एडजेक्टिव होता है वो किससे संबंध रखता है, तो वो रखता है हमेशा possessive एडजेक्टिव में दोस्तों, ध्यान रखिएगा। बहुत ही कम समय में बहुत ज़्यादा पढ़ा रहा हूँ दोस्तों, सच में ऐसी आप कहीं पे भी क्लास देख लेना, वरना वाईफाई स्टडी में मैंने चेक कर लिया, उत्कर्ष क्लासेस में मैंने चेक कर लिया, लेकिन कहीं पे भी इतने कम समय में इतना ज़्यादा कंटेंट आपको कोई भी नहीं दे रहा है दोस्तों। चलिए नोट नंबर टू की बात करते हैं बिना देरी को। द वर्ड हिज, ठीक है, द वर्ड है हिज, ठीक है, यहाँ पर लिख रहा हूँ कि हिज जो वर्ड है, ठीक है, use both as an adjective and as a pronoun, कि हिज जो वर्ड है वो है pronoun के लिए भी यूज में किया जाता है और एडजेक्टिव के लिए भी किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर possessive की अपन बात करें तो possessive एडजेक्टिव में हिज का कैसे यूज किया गया है और possessive pronoun में हिज का कैसे यूज किया गया है। अब देखिए दिस इज हिज बुक, ठीक है, दिस इज हिज बुक, कि यह जो यह किताब उसकी है, तो यहाँ पर possessive एडजेक्टिव का ये काम कर रहा है दोस्तों। एडजेक्टिव के बारे में जब अपन ने पढ़ा था तो वहाँ पर अपन ने इसके रूल देखा था वहाँ पर भी एक, ठीक है। तो देखिए अब देखिए possessive pronoun को ये किस तरफ से इंडिकेट कर रहा है कि this book is his, this book is his, तो यहाँ पर सीधा ये pronoun की तरफ जा रहा है और जो कि possessive है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपन समझ सकते हैं कि जो हिज जो वर्ड होता है उसको अपन possessive एडजेक्टिव को किस प्रकार से यूज लेते हैं और possessive में possessive pronoun में हिज का किस प्रकार से अपन यूज लेते हैं। इन द फॉलोइंग सेंटेंस, ठीक है, कुछ सेंटेंस यहाँ पर दिख रहे होंगे आपको जो इटेलियक है और आर possessive pronoun जो कि है possessive pronoun है, जैसे कि दिस बुक इज माइन, ठीक है, तो यहाँ पर ये माइन है तो ये माइन से अपने को possessive pronoun यहाँ पर दिख रहा है। दोज बुक्स आर योर्स, तो ये भी, हालांकि अपन अगर सीधी सी बात करें कि जो लास्ट में अगर नाउन से पहले कोई आ, जैसे हिज हो गया, ये सब हिज हो गया, सीधी सी बात है अगर हिज हो गया तो वो होगा जो वो <clears throat> possessive एडजेक्टिव का काम करेगा। और अगर लास्ट में अगर वो आ रहा है, ठीक है, हिज हो गया, माइन हो गया, योर्स हो गया, तो ये बाकी सारी की सारी चीज़ें ये possessive pronoun को जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पर जो मैं इरेजर से साफ करके आपको दोबारा बताने वाला हूँ कि देखिए यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर हिज है, बुक से पहले आया, ठीक है, तो ये एडजेक्टिव बना दिया। हिज है लास्ट में आया तो possessive pronoun माइन, यूअर्स, ये सब सब बाकी लास्ट में आया है, तो इस प्रकार से ये यहाँ पर pronoun बना दिए गए हैं दोस्तों। तो चलिए आगे देखते हैं। द ये वही example rule number 120, the pronoun of third person has three gender, की जो थर्ड पर्सन जो होते हैं उनके हैं जो तीन जेंडर होते हैं दोस्तों। आज तक नहीं पढ़ा होगा कि जो pronoun होते हैं उनके जो pronoun में जो थर्ड पर्सन होते हैं, ठीक है, उनमें है जो जेंडर्स कितने होते हैं। तो जेंडर्स देखिए, पहला तो हो गया मैस्कुलाइन जेंडर जिसे अपन कहते हैं पुल्लिंग, जो हो गया हमारा एग्जांपल ही, फेमिनाइन जेंडर जिसे कहते हैं अपन सी, और न्यूटर हो गया अपना इट. अब यहाँ से अपन है जो इट के बारे में स्टडी करेंगे दोस्तों, लेकिन इसके बारे में स्टडी करने से पहले आपको मैं बता दूं कि इट का जो आ, बिल्कुल इट का प्रयोग कहाँ कहाँ पर किया जाता है, कम से कम इसके 20 25 20 से 25 टू रूल्स मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों। तो ये मैं काम है जो नेक्स्ट वीडियो में आपको बिल्कुल लेकर आऊँगा एकदम अच्छे से तैयार करके, और जो जो हाईलाइटेड रहेगा वो मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आपको सामने आए वैसे ही आपको तुरंत सूचना मिल जाए दोस्तों, और ये आपके लिए कहीं ना कहीं फ़ायदा देने वाला वीडियो है दोस्तों। सो सब्सक्राइब कर ही लेना। Thank you.